केंद्र सरकार अपनी हर योजना का प्रचार प्रसार करने में तो पूरा जोर लगा देती है, लेकिन उसके द्वारा शुरू की गई योजना का लाभ लोगों तक पहुंच पा रहा है या फिर योजना सिर्फ कागजों में ही सिमट गई है, इसे देखने वाला शायद कोई नहीं। यही कारण है कि केंद्र की अधिकांश योजनाएं सिर्फ कागजी बनकर रह गई है और इन कागजी योजनाओं में एक और नाम शामिल होने की कतार में है, जिसकी शुरुआत pm modi ने बड़े ही धूमधाम से की थी। 16 जून 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश में startup india योजना की शुरुआत की थी। इसके लिए 10,000 करोड़ रुपए का बजट भी रखा गया। स्टार्टअप कंपनियों को कई रियायतें देने का ऐलान किया गया, जिसमें पेटेंट एप्लीकेशन लगाने पर 80% छूट और पहले 3 साल तक मुनाफे पर टैक्स में छूट जैसे प्रावधान किए गए थे। इस योजना को लागू हुए लगभग 2.5 साल बीत चुके हैं, लेकिन इसका लाभ आम लोगों तक नहीं पहुंच सका, जिससे लोगों को लगने लगा है कि योजना लाते समय जो वादे किए गए वह पूरे नहीं हुए। विपक्ष से लेकर मोदी सरकार पर लगातार आरोप लगा रहा है, लेकिन अब लोकल सर्कल्स का स्टार्टअप को लेकर जो सर्वेक्षण सामने आया है, उसने विपक्ष के आरोपों पर अपनी मुहर लगा दी है। लोकल सर्कल्स के सालाना स्टार्टअप सर्वेक्षण 2019 में कहा गया है कि केवल 18% स्टार्टअप्स और छोटे और मझोले उद्यमियों ने startup india अभियान से कोई लाभ मिलने का दावा किया। इसका मतलब यह है कि योजना का जैसा प्रचार हुआ, उसके उलट 82% स्टार्टअप्स को इसका लाभ नहीं मिला। इसके अलावा इस सर्वेक्षण में स्टार्टअप पर लगने वाले एंजल टैक्स मुद्दे पर भी बात की गई है, जिसमें 32% स्टार्टअप्स ने बताया कि साल 2018 में इस संबंध में उन्हें आयकर विभाग से कई नोटिस मिले। 71% स्टार्टअप के संस्थापक ने कहा कि तमाम मुश्किलों के बीच वे अपने संगठन को आगे बढ़ाएंगे, जबकि 24% ने कहा कि वे अपना स्टार्टअप बंद कर देंगे, जबकि 5% ने कहा कि वे अपना स्टार्टअप बेच देंगे। यह वो योजना है जिसका प्रचार अभी भी मोदी सरकार द्वारा जोर शोर से किया जा रहा है, लेकिन सरकार प्रचार प्रसार के साथ ही योजना के क्रियान्वयन पर सही तरीके से ध्यान दे तो शायद इसका लाभ startup india से जुड़े लोगों को हो सके। DB Live की रिपोर्ट।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए YouTube पर टाइप करें DB live, subscribe button को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार।